गोरखनाथ नीज से बात करते हुए जिलादिकारी केविजन पांडे ने कहा कि ठानाशापूर एवं गोरखनाथ छेतर में कोरोना के मरीजों की बढ़ती संख्या को देखते हुए ठानाशापूर एवं गोरखनाथ छेतर में 21 जुलाई से पराता पांच बज़े से 27 से लागडाउन खुशित किया गया है इस दोरा उस चेतर के सभी लोगों का स्वास्त परिछर कराया जाएगा उसके बाद सोमवार के लागडाउन हटा लिया जाएगा जिलादिकारी के विजन पांडे ने लोगों से अफील किया है कि लापरवाही का तहीं ना करें लागडाउन खुशापूर और गोरकनात थाना चेतर पर तकि यहां तो क्लस्टर में बहुत सारे केसे निकले हैं इसको तो विशेश अभियान के तोर से हम लोग कल से लेकर यानि मंगल कल है कल से लेकर के हम लोग अगले रभी बार तक बंद रखेंगे सोम को खुलेंगा बीच में कितने दिन है इस पे तो गरगर जाकर के हम लोग जो पेशेंट है कास्तोर पर जो किसी के सास लेने में बीमारी है किसी के को मारिबरिटी है किसी के पहले साही जो बीमारी है उसी के पैचान करके जांच कराएंगे और वहां कैम भी लगेगा और सफाई का अभिया नहीं कर पाएंगे उसको केस का और आप गर्खे बाहर मत निकालिए इसी दोनों ताना चेतर के कास्तोर पे आपको जो रोज मरा जो ज़रूरी चीज है वो आज ही करीद के मंगा के रख लीजिएगा बाकी जो बेसिक फेसिलिटी आपको सुविदा मिलेगा दवाय का दुकान में बहुत सारे पासिटिव पेशेंट है कहीं न कहीं हाप चपेट में ना आ जाए मेरा पील भी है मेरा चेतावनी भी है कंट्रोल यह इस पर कंटाइन्मेंट जोन कहते हैं उसको जो दो जगए इसी के अंदर कोई गतिविती अलोड नहीं है कोई दुकान कोलना और और कु के अंदर ही रही है कोरोनों से लड़ने के लिए हमें साथ दें थैंक है